राखी बांधने जा रही हो, रुक जाओ बेटा। ना बांधे राखी तीस हो या इकतीस। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, क्या ढेर सारी वीडियो देखने के बाद भी रक्षाबंधन का शुभ मुहूर्त क्या है, इसके बारे में आपको अभी भी चिंता सताई जा रही है। रक्षाबंधन का पर्व बस आने को ही है। ऐसे में कई सारे भक्तों के मन में यह असमंजस है कि राखी तीस को बांधनी है या इकतीस को, सुबह बांधे या रात में, क्योंकि हर बहन यही चाहती है कि वह अपने भाई को उस शुभ मुहूर्त में राखी बांधे जिससे उसके भाई के जीवन में खुशियों का आगमन हो सके। इसी बीच बहनों के लिए सही मुहूर्त चुनना, भद्रा काल के बारे में सोचना और उनके भाई को सही तरीके से राखी बांधने की तैयारियों को भी ध्यान में रखना जरूरी है, क्योंकि रक्षाबंधन में राखी को शुभ मुहूर्त में बांधने का विशेष महत्व होता है। इसलिए हमने यह एक खास वीडियो केवल शुभ मुहूर्त के समय को अच्छे से समझने के लिए बनाई है। दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं इसके बारे में तो वीडियो के अंत तक बने रहे हमारे साथ। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, जिससे कि भोले बाबा की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इस वर्ष के रक्षाबंधन का मानना कुछ ज्यादा ही असमंजस में घिरा हुआ है। इसका कारण यह है कि इस साल भद्रा काल का साया रक्षाबंधन के दिन पर छाया हुआ है और इस परिस्थिति में लोग सोच रहे हैं कि रक्षाबंधन को कब मनाया जाए। क्या 30 अगस्त के दिन जिस दिन पूर्णिमा है या 31 अगस्त के दिन? क्योंकि 30 अगस्त को भद्रा काल का साया है और भद्रा काल में राखी बांधना शुभ नहीं माना जाता। कुछ लोगों का कहना है कि 30 अगस्त को पूर्णिमा है, इसलिए राखी उसी दिन बांधनी चाहिए। वहीं कुछ लोगों का मानना है कि उस दिन भद्रा काल है, इसलिए 31 अगस्त को राखी बांधनी चाहिए। कई लोग भद्रा काल के बाद राखी बांधने को महत्व देते हैं, वहीं कुछ लोग सूर्यास्त के बाद राखी बांधने को उचित मानते हैं। इसी तरह गुरुजी ने भक्तों को मार्गदर्शन देने के लिए रक्षाबंधन के दिन की सारी जानकारी प्रदान की है। उन्होंने बताया है कि किस दिन राखी का पर्व मनाया जाएगा, किस दिन पूर्णिमा तिथि है, कब से कब तक भद्राकाल लगेगा और कौन से सही मुहूर्त में राखी को बांधना सही रहेगा। गुरुजी ने इन सारे प्रश्नों का उत्तर देते हुए कहा है कि रक्षाबंधन के दिन को लेकर आजकल कई सारे लोग बहुत सारी गलत बातें और मान्यताएं भी सोशल मीडिया के जरिए लोगों तक पहुंचा रहे हैं।
ऐसे में उनके तरफ से इन सारे प्रश्नों के उत्तर उनके भक्तों का मार्गदर्शन करेंगे। गुरुजी ने बहनों के लिए कुछ ऐसी महत्वपूर्ण बातें भी बताई हैं जो उन्हें अपने भाई के लिए अवश्य करनी चाहिए। उनका कहना है कि आजकल नए जमाने की हवा चल रही है, हर त्योहार का महत्व और मतलब अलग-अलग तरीके से मनाया जाने लगा है, किंतु शास्त्रों के अनुसार त्योहार का महत्व और उसकी खुशबू को बरकरार रखना बहुत जरूरी है। रक्षाबंधन का पर्व केवल भाई को राखी बांधना और सोशल मीडिया पर फोटो डालना नहीं, किंतु इसकी महिमा कई गुना ज्यादा है। गुरुजी बताते हैं कि यह केवल सुंदर और फैंसी दिखने वाला धागा नहीं है, बल्कि इसका महत्व कई गुना अधिक है। शास्त्रों में रक्षा सूत्र को एक मजबूत और ताकतवर हथियार के रूप में माना गया है, जिसके आगे देवता भी अपना सिर झुकाते हैं। गुरुजी ने बहनों के मार्गदर्शन के संदर्भ में यह कहा है कि जो बहनें राखी खरीद कर घर लाती हैं, वह उन राखियों को ऐसे ही अलमारी में यहाँ वहां रख देती हैं, जिससे रक्षा सूत्र का अपमान होता है। आपको करना यह है कि जब आप राखी खरीद कर घर लाते हैं तो उन राखियों को साफ और स्वच्छ कपड़े में बांधकर मंदिर में रख देना है और कृष्णाय वासुदेवाय नमो नमः का जाप करते हुए उनका पूजन करें। उसके बाद आप वह राखी सूत अपने भाई को बांधे, उस रक्षा सूत्र की शक्ति इसके कई गुना बढ़ जाएगी। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि कई बहनें बाहरी सुंदरता में मोहक होकर भाई के लिए प्लास्टिक की या ऐसे ब्रेसलेट वाली राखियां लाती हैं, जबकि गुरुजी कहते हैं कि शास्त्रों में सबसे उत्तम धागा रक्षा सूत्र यानी कि कलावा है। यह सूती धागे से बना रक्षा सूत्र को ही सबसे उत्तम स्थान दिया गया है। इसलिए भाइयों को प्यार और विश्वास से भरा कलावा पहनना चाहिए, न कि ऐसे राहु और केतु को अपनी और मोहक करने वाली राखियां। आजकल बहनें अपने भाइयों का मुंह मीठा करने के लिए चॉकलेट, केक्स, डोनट्स और अन्य विभिन्न चीजें लाती है, किंतु शास्त्रों में इसका सख्त विरोध किया गया है। उनका कहना है कि बहनों को अपने भाइयों की लंबी आयु और सुखमय जीवन के लिए श्रीफल का प्रयोग करना चाहिए। श्रीफल की शक्ति को जिन्होंने नहीं जाना वह मूर्ख होते हैं, जिनकी बहनें अपने भाइयों के लिए श्रीफल लाती हैं। ऐसे भाइयों को माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, राखी को बांधने के लिए सही समय का ज्ञान होना बहुत महत्वपूर्ण है। हालांकि यह आवश्यक है, किंतु आपकी भावना और आपके रक्षा सूत्र को बांधने का तरीका भी महत्वपूर्ण है। गुरुजी के अनुसार राखी बांधने के बाद भाइयों को अपनी बहन के चरणों को स्पर्श करना आवश्यक होता है।
दोस्तों, बटियां 100 पंडितों के समान मानी जाती हैं और उनका आशीर्वाद प्राप्त करना आपके जीवन के लिए अत्यंत लाभकारी होता है, इसलिए इस काम को करना कभी न भूलें। गुरुजी ने भक्तों की उलझन को दूर करते हुए बताया है कि हर वर्ष रक्षाबंधन का पर्व पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। इस साल पूर्णिमा तिथि 30 अगस्त 2023 को प्रातः दस बजकर उनसठ मिनट से शुरू होकर दूसरे दिन यानी 31 अगस्त की सुबह सात बजकर चार मिनट तक पूर्णिमा रहेगी। इसलिए इस साल रक्षाबंधन का त्योहार दो दिनों तक मनाया जा सकता है। अब बात करते हैं भद्रा काल की, तो 30 अगस्त को पूर्णिमा तिथि के आरंभ होने के साथ ही भद्रा काल भी आरंभ हो जाएगा, जो रात्रि के नौ बजकर दो मिनट तक रहेगा। गुरुजी कहते हैं कि यूं तो शास्त्रों के अनुसार दोपहर के वक्त ही राखी बांधना सबसे उत्तम समय माना गया है, किंतु यदि दोपहर के समय भद्रा काल चल रहा हो तो प्रदोष काल में राखी बांधना शुभ होता है। भद्रा काल पूरी दोपहर कब तक रहेगा तो उसकी जानकारी भी गुरुजी ने दी है। अगर बात करें भद्रा पूंछ की तो वह शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट से शाम छह बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा और भद्रा मुख शाम छह बजकर बत्तीस मिनट से रात आठ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा और भद्रा का अंत समय रात नौ बजकर दो मिनट पर समाप्त हो जाएगा। उसके पश्चात ही शुभ मुहूर्त का आरंभ हो सकता है, जो कि भद्रा काल के समाप्त होते ही रात्रि के नौ बजकर तीन मिनट से शुरू होकर मध्यरात्रि बारह बजकर अठारह मिनट चलेगा। इस मुहूर्त में आप भाइयों को राखी बांध सकते हैं। जो लोग यह कह रहे हैं कि 31 अगस्त को भी राखी का शुभ मुहूर्त है, तो उन्हें बता दें कि 31 अगस्त को भाद्रपद मास का आरंभ हो जाएगा, इसलिए श्रावण मास के यानी 30 अगस्त को ही धर्म कर्म करना शुभ रहेगा, क्योंकि 30 अगस्त को सुबह दस बजकर उनसठ मिनट के बाद पूरे दिन पूर्णिमा तिथि रहेगी, जबकि 31 अगस्त को भद्रा मास शुरू हो जाएगा। किंतु यदि आप 31 अगस्त को भी राखी बांधना चाहते हैं तो प्रातः काल सात बजकर चार मिनट से पहले भी राखी को बांध सकते हैं, क्योंकि उसे वक्त तक पूर्णिमा तिथि रहेगी। इसके अलावा गुरु जी ने बहनों के लिए कहा है कि यदि वे अपने भाई के लिए राखी की थाली सजाती हैं तो उसे थाली में सारी आवश्यक चीज होना भी जरूरी है, जैसे कि रोली, कुमकुम, अक्षत, पीली सरसों के बीज, दीपक, मीठा करने के लिए मिठाई, श्रीफल, जिसे तोड़कर आप अपने भाई को खिला सकती हैं। इससे उनका जीवन धनधान्य से भरा रहेगा। इसके अलावा थाली में आपने जो कलवा या राखी ली है वह भी रख ले। ध्यान दें कि राखी बांधते समय भाई का सर रुमाल से ढाका रहे तो यह अत्यंत उत्तम होता है।
यही नहीं, गुरुजी ने राखी के समय भाई बहन को कौन सा मंत्र बोलना चाहिए उसकी भी जानकारी दी है। इस मंत्र का उच्चारण आपको राखी बांधते समय करना है। इसके उच्चारण से रक्षा सूत्र की पवित्रता और शक्ति कई गुना बढ़ जाएगी। वह मंत्र कुछ इस प्रकार है, येन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वामपि बध्नामि रक्षे मा चल मा चल। तो उम्मीद करते हैं कि गुरुजी की बताई हुई यह बातें और चेतावनी आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम सरकार, जय हनुमान, जय सीताराम जरूर लिखें और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करके बाकी लोगों तक भी पहुंचाएं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।